अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आप सबका इस्तकबाल है मेरे youtube channel पे। मैं Naziya Kalim आज आपके सामने एक छोटी सी टिप्स लेकर आई हूँ। देखिए मैं कैसे चिकन को फ्रेश करती हूँ और कैसे धोती हूँ, आपको बताती हूँ। चिकन को जब हम डीप फ्रीज से चिकन निकालते हैं तो डीप फ्रीज से बर्फ़ बन जाता है, वो वो बर्फ़ जल्द से जल्द छूटता नहीं है चिकन से। हमें बहुत ही लेट होता है पकाने के लिए, cooking करने के लिए, इसलिए हम चिकन को अब आपके सामने कैसे वॉश करते हैं, कैसे बर्फ़ दो सेकंड में छूट जाए वो बताते हैं तरीका। चलिए हम तरीका बताना स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आप चिकन में पानी डाल दीजिए। पानी इतना होना चाहिए कि हमारा चिकन डूब जाए। चलिए हमारा चिकन अच्छे से डूब चुका है। इसी में अब मैं डालूंगी वही टिप्स जो आपको बताने वाली हूँ कि बर्फ़ जल्द से जल्द और दो सेकंड में ही गोश्त को छोड़ देगा। ये देखिए नमक, मैं एक मुट्ठी नमक डाल रही हूँ। आप लोग भी एक मुट्ठी नमक ज़रूर डालिएगा। अब इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर दीजिए इस तरीके से। अब मैं इसे ढक कर रख दूँगी दो सेकंड के लिए, दो से या तीन सेकंड के लिए आप इसे ढक कर रख दीजिए। फिर देखिए मैजिक।
देखिए तीन सेकंड हो चुके हैं, गोश्त कैसे अलग हो चुका है बर्फ़ से। ऐसे ही आप भिगा कर रखेंगे तीन सेकंड तक तो आपका बर्फ़ बिल्कुल ही छूट जाएगा पानी से। देखिए कितना अलग-अलग हो चुका है। इसी में मैं डाल रही हूँ एक कप विनेगर छोटे कप से। अब इसे अच्छे से वॉश कर लीजिए पानी में, तीन चार पानियों से अच्छे से धोइए इसे, ताकि इसके अंदर की गंदी स्मेल गंदी स्मेल चले जाए। अच्छे से साफ धोइए इसे चार पानी में, एकदम से वाइट हो जाना चाहिए चिकन। देखा आपने कितना साफ़ हो चुका है, कितना नीट हो चुका है। आप लोग भी ये टिप्स ट्राई करिएगा, आप लोग को मालूम होगा पर फिर भी मैं आपको बता रही हूँ, जिनको नहीं मालूम होता है उनके लिए है ये टिप्स। चलिए आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आए तो आप लोग मेरे channel को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करना मत भूलिए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।